नमस्कार साथियों, तो आज है थर्ड अगस्त 2024। बात करेंगे इस Video पे a very important railway sector की शेयर्स के बारे में, जिसको आज एक काफ़ी बढ़िया नया ORDER मिला, जिसके बारे में आगे डिटेल में जानेंगे। साथ में दोस्तों कंपनी का नाम, फंडामेंटल कितना स्ट्रॉन्ग है कंपनी, और क्या आपको ये कंपनी की शेयर में इन्वेस्ट करना चाहिए या प्रेजेंट सिचुएशन को बेस करके इग्नोर करना चाहिए, सब कुछ हम डिटेलिंग में बात करेंगे। तो रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी को प्लीज़ Video को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों गेस what, हम्म, ये कोई और नहीं, आरवीएनएल भी नहीं, आईआरएफसी भी नहीं, बल्कि Texmaco rail and engineering limited. जी हाँ दोस्तों, यही शेयर जो कि लास्ट कुछ दिनों पे थोड़ा सा कमजोरी हमें देखने को मिला। अभी तक तो फिलहाल कंपनी का रिजल्ट आउट नहीं हुआ, आ, बहुत जल्दी आउट होगा। तो आज दोस्तों जबकि बाजार क्लोज था, कंपनी को एक बहुत ही शानदार ORDER मिला। आइए सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा उस ORDER के बारे में जानकारी देता हूँ। तो पहले तो आप ये देख लीजिए कब का न्यूज़ है। ये देखिए, यह है आज यानी थर्ड अगस्त 2024 शाम के, मतलब कुछ मिनटों पहले का ही, ऑलमोस्ट छः बजे का आसपास का एकदम लेटेस्ट अपडेट है, ठीक है। तो ये देखिए, Texmaco bag rupees 243 crore order from MRVC। तो आइए इस ORDER के बारे में आपको थोड़ा सा जानकारी दे देता हूँ। Kolkata based engineering company Texmaco Rail and Engineering Limited on Saturday आज said it has secured order worth rupees 243 crore from Mumbai Railway Vikas Corporation यानी MRVC for power supply project on two routes in Maharashtra. The company's hyper-specialized EPC division, Bright Power, will be responsible for the design, construction, installation and testing and communication of the power supply infrastructure on the third and fourth line from the, uh, Virar to Dahanu and the new, uh, suburban corridor between Panvel and Karjat. ठीक है, तो बेसिकली कंपनी ये सारे जो परिसेवा प्रोवाइड करेंगे किसको, मुंबई रेलवे विकास कॉरपोरेशन की तरफ से ये 243 करोड़ की ORDER कंपनी को दिया गया है। तो I think कि देखिए आज, अ, तो फिलहाल बाजार क्लोज था, कल भी बाजार क्लोज रहेगा संडे की वजह से। तो सोमवार तैयार हो जाइए, खास करके मैं बोलूँगा शेयर होल्डर को, अगर मार्केट की सेंटीमेंट ठीक ठाक रहा, क्योंकि यहाँ पे मार्केट का भी बहुत कुछ मैं बोलूँगा रोल है, क्योंकि देखिए कंपनी को कितने भी बड़े ORDER क्यों ना मिले, अगर मार्केट की सेंटीमेंट ही अल्टीमेटली बिगाड़ गया तो उस केस में किसी के हाथ में कुछ भी नहीं है, है ना। अब देखिए ये सेम न्यूज़ को अलग-अलग न्यूज, अ, जो मीडिया न्यूज़ ने इसको कवर किया, जैसे कि देखिए यहाँ पे कवर किया एक और, अ, जी बिजनेस ने, यहाँ पे भी आप देख सकते हो साढ़े चार बजे के आसपास, तो लगभग वही दोपहर का ही न्यूज़ है। Texmaco bag 243 crore order from MRVC। अच्छा, कोई भी कंपनी को देखिए अच्छा ORDER मिल रहा है, अच्छी बात है, कोई कंपनी बोनस दे रहा है, डिविडेंड दे रहा है, तो इसको ऊपर बेस करके ना कभी भी इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। हमेशा कंपनी की बिजनेस को आप जानिए, कंपनी की फंडामेंटल कितना स्ट्रॉन्ग है, कंपनी की रिटर्न्स का प्रोफाइल, सब कुछ आपको डिटेलिंग में जानना चाहिए, एनालाइज करना चाहिए। उसके बाद आप खुद डिसाइड कीजिए क्या इन्वेस्ट करने के लायक है या इग्नोर करने के लायक है, ठीक है। तो पहली बात देखिए, इसका रिटर्न्स का प्रोफाइल काफ़ी अमेजिंग है। छः महीने पे 28% का रिटर्न दिया, एक साल पे डेढ़ सौ परसेंट की रिटर्न। और अगर हम बात करें खास करके लॉकडाउन के बाद से ये शेयर ने अमेजिंग रिटर्न दिया। अगर आप देखेंगे ना एकदम बॉटम से लेकर टॉप तक डेढ़ हज़ार परसेंट के रिटर्न दिया। ज़रा आप सोच के देखिए, आज से लगभग साढ़े चार साल पहले जब लॉकडाउन लगा था, साढ़े चार साल पूरा नहीं, चार साल आप मान लीजिए, ठीक है, अगर आपने इन्वेस्ट करते आज के रेट में उसका वैल्यूएशन सोलह गुना के ऊपर पहुंच जाता, सोलह गुना, तो मतलब कंपनी रिटर्न्स का बल काफ़ी अच्छा है। अच्छा, कंपनी कौन कौन सी क्षेत्रों पे काम करते पहले आप देख लीजिए। इसका नाम में छुपा हुआ है एक तो रेल एंड इंजीनियरिंग, तो बेसिकली कंपनी इंजीनियरिंग सेक्टर की कंपनी और रेलवेज के ऊपर भी अपना काम करता है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो, the company is involve in the business of manufacturing, rolling stock, hydro mechanical equipments, steel casting, construction of rail EPC, bridges, other steel structure, जिसके ऊपर देखिए आज की डेट में सरकार बहुत पैसा खर्च कर रहा है, बहुत इन्वेस्टमेंट भी हो रहा है, तो कहीं ना कहीं ग्रोथ तो है, है ना, एक डिमांडिंग सेक्टर है, एक ग्रोथ सेक्टर है। बाकी देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर भी आपको जानना चाहिए। कंपनी कोई बहुत बड़े कंपनी नहीं है, एक small cap mid cap range की कंपनी है, तो मतलब थोड़ा सा मॉडरेट रिस्की भी है साथ साथ, ठीक है। अच्छा, पी रेशियो भी थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, 92.5 के आसपास। रिटर्न ऑन इक्विटी और आरओसी की बात करें ठीक ठाक है, बहुत ख़राब भी नहीं, बहुत अच्छा भी नहीं। फेस वैल्यू दोस्तों एक है। दूसरा कंपनी मतलब जो शेयर अपना ऑल टाइम हाई ऑलमोस्ट दो सौ सतानवे यानी तीन सौ से थोड़ा बहुत आपको नीचे मिल रहा है, बहुत ज़्यादा नीचे नहीं, वही दस परसेंट के आसपास आप रफली मान लीजिए, ठीक है। तो मतलब दस परसेंट आसपास आपको डिस्काउंटेड रिलेशन में मिल रहा है। अच्छा, बाकी पैरामीटर वाइज अगर हम बात करें तो कंपनी की देखिए रिजल्ट भी काफ़ी ठीक ठाक होता है, बहुत ही कंसिस्टेंट ग्रोथ हमें लगातार देखने को मिला। इसका प्राइम एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए कंपनी की जो सेल्स ग्रोथ है, ये देखिए कंपनी की जो लास्ट दस साल की सेल्स ग्रोथ है 23 परसेंट, पाँच साल में चौदह परसेंट, तीन साल में अट्ठाईस परसेंट और ख़ास करके इस साल पे पैंतीस परसेंट की कंपनी सेल्स ग्रोथ रखा। हाईली प्रॉफिटेबल कंपनी, लास्ट दस साल की बात करें अट्ठाईस परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ रखा। पाँच साल पे यहाँ पे आपको डाउन थोड़ा दिखेगा बिकॉज बीच में लॉकडाउन था दो हज़ार बीस में, ठीक है। बट लास्ट तीन साल की बात करें कंपनी फुल फ्लेज में बाउंस बैक किया, एक सौ ग्यारह परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ। इस साल तो आप छोड़ ही दीजिए चार सौ बहत्तर परसेंट की प्रॉफिट ग्रोथ, और जिसके चलते कंपनी की रिटर्न्स की प्रोफाइल भी आप देख सकते हो काफ़ी नेक्स्ट लेवल आपको देखने को मिल जाएगा, चाहे दस साल की बात करें, पाँच साल की बात करें, तीन साल की बात करें, एक साल की बात करें। तो ओवरऑल बात करें देखिए एक अच्छी कंपनी है, फंडामेंटल जहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बट हाँ कुछ कुछ नेगेटिव पॉइंट भी है। जैसे कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत ज़्यादा नहीं है, एक आ, बोल सकते हो कि small cap mid cap category company है। और दूसरा बात ये भी है कि एफ आई एस का स्टेक लगातार हमें थोड़ा रिड्यूस होता हुआ नजर आया। जैसे कि इसके पहले की बात करें मार्च क्वार्टर में, ये देखिए ग्यारह परसेंट के वो स्टेक था, आज की रेट पे लगभग दो परसेंट रिड्यूस हो चुका है, कम हो चुका है। बट हाँ at the same time D S का जो स्टेक है वो थोड़ा सा इंक्रीज भी हुआ, और उसके साथ साथ जो हम और आप जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स यानी पब्लिक का स्टेक भी इसमें ग्रेजुअली हमें लास्ट तीन क्वार्टर से इंक्रीज देखने को मिला। और अच्छा, यहाँ पे आपको मैं थोड़ा डेट का स्ट्रक्चर भी दिखा देता हूँ कंपनी की, कंपनी के हाथ में कितना कैश है, कितना डेट है, मतलब कंपनी के ऊपर, तो पहले आप देख लीजिए। कैश है दोस्तों कंपनी के ऊपर, मतलब कैश कंपनी के हाथ में काम करने के लिए एक सौ बावन करोड़ के आसपास। अब डेट उतना ज़्यादा नहीं है, नौ सौ बिरासी करोड़ की डेट है, बट हाँ कंपनी की जो मार्केट वैल्यूएशन आज की रेट में लगभग दस हज़ार करोड़, उसके ऊपर बेस करके बात करें तो डेट थोड़ा सा थोड़ा सा ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा ज़्यादा है, ऑलमोस्ट हज़ार करोड़ के आसपास। तो कंपनी को I think कि डेट रिड्यूस रिडक्शन के ऊपर थोड़ा बहुत आ, काम करना चाहिए। बाकी पैरामीटर अगर हम बात करें तो लास्ट डे देखिए कारोबार भी काफ़ी बढ़िया था, 28 लाख के आसपास शेयर ट्रेड भी हुआ था और ऑलमोस्ट 35% के ऊपर हमें डिलीवरेबल परसेंटेज भी देखने को मिला। ओवरऑल बात करें कंप्लीट अच्छी कंपनी है। अब चलिए मैं आपको थोड़ा सा जो टेक्निकल चार्ट पैटर्न है उसके ऊपर लेके चलता हूँ, वहाँ पे जाके बाकी चर्चा हम करेंगे। आपके सामने मैं ओपन कर लिया टेक्समैको रेल की लास्ट तीन महीने की कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न। शुरुआत करेंगे एनालिसिस पर उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। ओके, तो आर एस इंडेक्स की बात करें 50 के आसपास आपको दिख जाएगा, यानी एकदम से न्यूट्रल जोन पे। मार्केट का सिचुएशन भी लास्ट कुछ दिनों पे थोड़ा सा खस्ता था, हल्का था, तो जिसके चलते शेयर में भी और ख़ास करके बोलना पड़ेगा कि ऑब्वियसली रेलवे सेक्टर में भी थोड़ा सा ड्रॉप हुआ है, चाहे वो बड़े railway company I R F C R B N L क्यों ना हो या मिड साइज कंपनी या छोटे लेवल की कंपनी टेक्समैको क्यों ना हो। शेयर में दोस्तों इक्वली गिरावट हमें चारों तरफ देखने को मिला रेलवे सेक्टर में। अच्छा, यहाँ पे हम पॉइंट बाय पॉइंट डिस्कस करेंगे रेजिस्टेंस, सपोर्ट, एंट्री पॉइंट और आपका रणनीति क्या हो सकता है। तो शुरू करेंगे दोस्तों रेजिस्टेंस लेवल। इसके पहले भी हमने देखा था शेयर बार बार कोशिश किया था ऊपर जाने के लिए, बट बार बार रिजेक्शन हमें देखने को मिला दो लेवल पे, एक ये और दूसरा ये। ध्यान से देखिए, पहले तो यहाँ पे भी बहुत बार रिजेक्शन हुआ था और यहाँ पे भी रिजेक्शन देखने को मिला। अच्छा, जिसका जो नंबर निकल कर है सबसे पहले 275 आज की रेट में शेयर जहाँ पे उसको बेस करके सबसे पहला इमीडिएट जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, एक तो देखिए यहाँ पे ट्वेंटी डेज की एम भी है, बार बार रिजेक्शन मिला, तो 275 के आसपास एक अच्छा रेजिस्टेंस है। एंड सपोज अगर ये लेवल ब्रेक कर लिया तो ऊपर की तरफ 290 के आसपास नेक्स्ट रेजिस्टेंस है, जो कि लास्ट ऑलमोस्ट हमने देखा दो महीने के आसपास शेयर बार बार यहाँ पे रिजेक्शन मिला। अच्छा, नीचे की तरफ एक क्रूशियल सपोर्ट लेवल भी है जहाँ पे शेयर को बार बार सपोर्ट मिला। इमीडिएट अगर हम बात करें 255 से लेके 250, जो कि मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। ये देख, अच्छा एक काम करता हूँ मैं वन महीने का दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे आपको अच्छे से दिख जाएगा, ये लास्ट एक महीने की चार्ट पर है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसके पहले भी यहाँ पे सपोर्ट मिला था, यहाँ पे भी हमने देखा था सपोर्ट मिला था। बजट के दिन ज़रा याद करके देखिए, है ना। और ऊपर की तरफ भी आप देख सकते हो लगभग two eighty, two seventy five के आसपास रिजेक्शन हुआ। ऊपर की तरफ और भी आप पहुँच जाइए दो सौ नब्बे के आसपास बार बार रिजेक्ट हुआ, ठीक है। तो होपफुली दोस्तों आपको समझ आ गया कि सपोर्ट पॉइंट एंड रेजिस्टेंस कैसे आ, समझा जाता है कोई भी शेयर में। अच्छा, बात करेंगे एंट्री पॉइंट। तो एंट्री पॉइंट भी देखिए यहाँ पे आपके लिए दो बनेगा, या तो शेयर को निकल जाने दीजिए, मतलब एक बार शेयर जब 300 का आंकड़ा ब्रेक करके निकल जाएगा तब इन्वेस्ट कीजिए आराम से, जब ऊपर जाके स्टेबल हो जाएगा। या तो शेयर जब नीचे की तरफ गिरावट होगा और 250 के आसपास पहुंच जाएगा, इस लेवल पे भी आप चाहे तो एंट्री ले सकते हो, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर, ठीक है। अब जो इंपॉर्टेंट सवाल, क्या आपको करना चाहिए, क्या इसमें एंट्री लेना चाहिए या इग्नोर करना चाहिए? तो सबसे पहली बात देखिए, कंपनी बहुत बड़े कंपनी नहीं है। टेक्समैको रेल की बात करें तो एक small cap mid cap category की कंपनी है, तो थोड़ा सा मॉडरेट रिस्क ही है। अगर आपको इन्वेस्ट करना भी है, मैं आपको कहूँगा कि बहुत बड़ा वेटेज मत डालना, एक एवरेज टाइप की वेटेज दीजिए। सपोज आप मान लीजिए आपका एक लाख की पोर्टफोलियो है, तो अगर आपकी एक लाख की पोर्टफोलियो है ना, तो इसमें वही दस से बारह हज़ार, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। बीस पच्चीस पैंतीस हज़ार डालने की ज़रूरत नहीं। अगर आपकी एक लाख की पोर्टफोलियो है तो दस बारह हज़ार इतना इन्वेस्ट कीजिए, ठीक है, ताकि अगर शेयर में अगर और कुछ परसेंट गिरावट हो भी जाए तो आपको उतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। होपफुली दोस्तों क्लियर हो चुका है। बाकी देखिए हमेशा मैं बोलूँगा, देखिए शॉर्ट टर्म बेसिस पे कभी भी इन्वेस्ट मत करना। मतलब देखिए कंपनी अच्छी कंपनी है जरूर, बट बीच बीच में ये मार्केट पार्ट है कि शेयर में जैसे तेज़ी भी हो गया, जैसे कि आप देख सकते हैं अभी तेज़ी भी हुआ, बहुत बार करेक्शन भी हुआ था, अभी देखिए कुछ टाइम से कंसोलिडेशन देखने को मिला। ये सारे पार्ट आपको समझने की ज़रूरत है। जैसे जैसे तेज़ी भी होगा वैसे वैसे करेक्शन भी होगा, वैसे आपको कंसोलिडेशन भी शेयर में देखने को मिलेगा। तो जिसके कारण मैं बोलूँगा शॉर्ट टर्म बेसिस पे इन्वेस्ट मत करना। अगर आपके हाथ में तीन से पाँच साल है, मतलब आप टाइम दे सकते हो कंपनी को, डेफिनेटली जाइए, गो फॉर इट, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करते हैं यहाँ पे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।